सपना की दंदा मारकर हत्या करने वाला पती कुलिस हिरासत में जाने क्या है मामला खाना जसरानाख शेत्र के गाउंग भिन्धी का मामला तील वर्ष तूँद बिहार से सपना को लाया था अवनीश पेव वर्ष की एक बच्ची भी है सपना की पती पती में आए दिन होता था विवाद विवाद होने पर अवनीश ने सपना की दंदा मार कर दी हत्या, पुलिस ने लिया हिरासत में कर रही पूछताच, हत्या की सूचना ने पुलिस महकमे में खलगली मचा दी, मौकी पर ठाना पुलिस के साथ कोथवाल गिरीश चंद्र, सियो बलदेव सिंध हनदा, इसकी देहा राजेश कुमार पहुंचे हिपनास्थल पर पहुंचे हिपनास्थल का दौरा करने के साथ भी लोगों से पूछताच की, हत्या करने के बाद जहां पती अपनी देव गर्ष की बच्ची को लेकर फरार हो गया, वही पत्री के शब को कमरे में बंद कर भाग गया, रामीनों की सूचना पर कुलिस में शब को कबजे में लेकर पीम के लिए ग्रीज दिया, कुलिस पती को विरासत में लेकर पूछताच कर रही है, इसकी देहात राजेश कुमार ने बताया महिला की हत्या हुए है, पती से पूछताच हो रही है TV24 समाचार के लिए पिरोजाबाद से नरेंग्र वर्मा की रिपोर्ट अभी चान बिन पे पागया कि उसके पती दौरा रात में सराव के नसे में उससे कुछ से जगड़ा हुआ बतनी से और उसको लाठी माजू उसके सिर पे जिससे उसकी मित हो गई आरोपी पती को विरिफ्तार कर लिया लिया है और इस पे टार्वाइब की जाएगी तल्वाज़ा प्रिपया अपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नभूने और बेल आइकन को भी दबाएगा